आमोस भुष्वक्ता की पुस्तक अध्याए आठ परमिश्वर यहवा ने मुझको यो दिखाया कि दुपकाल के फलो से भरी हुई एक टोकुरी है और उसने कहा हे आमोस तुझे क्या देख पड़ता है? मैंने कहा दुपकाल के फलो से भरी एक टोकुरी यहवा ने मुझसे कहा मेरी प्रजा इसरायल का अंत आ गया है मैं अब उसको और न छोड़ूँगा और परमिश्वर यहवा की वानी है कि उस दिन राजमंदिर के गीत हाहाकार में बदल जाएंगे और लोथो का बड़ा धेर लगेगा और सब स्थानों में वे चुपचाप फेक दी जाएगी यह सुनो तुम जो दरिद्रों को निगलना और देश के नम्र लोगों को नाश करना चाहते हो जो कहते हो नया चांद कब भीतेगा कि हम अन्न बेच सके और विश्राम दिन कब भीतेगा कि हम अन्न के खते खोल कर एपा को छोटा और शेकल को भारी कर दे और छल से दंडी मारे और कंगालों को रुपया दे कर और दरिद्रों को एक जोड़ी जुत्या दे कर मोल ले और निकम मा अन्न बेचे यहवा जिस पर याकुप को घमन करना उजित है वही अपनी शपत खाकर कहता है कि मैं तुम्हारे किसी काम को कभी न भूलूंगा इस कारण भूमी न कापेग और क्या उन पर के सब रहने वाले विलाप न करेंगे यह देश सब का सब मिस्र की निल नदी के समान होगा जो बढ़ती है फिर लहरे मारती और घट जाती है परमिश्वर यहवा की यहवानी है कि उस समय मैं सुर्य को दो पहर के समय अस्त करूंगा और इस देश को दिन करबों के उस्तों को दूर करके विलाप कराऊंगा और तुम्हारे सब की तुम को दूर करके विलाप के गीत गाऊंगा और मैं तुम सब की कटी में टाट बंदवाऊंगा और तुम सब के सीरों को मुंडवाऊंगा और ऐसा विलाप कराऊंगा जैसा एकलवते के लिए होत और इसका अंतर कठिन दुख के दिन कासा होगा। परमिश्वर यहवा की यहवानी है कि देखो ऐसे दिन आते हैं कि मैं इस देश में महंगी करूँगा। उसमें न तो अन्न की भूख और न पानी की पैस होगी परन्तु यहवा के वचनों के सुनने ही की भूख पैस और लोग यहवा के वचन की खोज में समुद्र से समुद्र तक और उत्तर से पूरब तक मारे मारे फिरेंगे परन्तु उनको न पाएगे। उस समय सुन्दर कुमारिया और जवान पूरुष दोनों पैस के मारे मुर्चा खाएंगे। सब गिर पड़ेंगे और फिर न उठेंगे।